हेलो फ्रेंड, मैं Akash, welcome to plant Caregiver. आज इस वीडियो में मैं आपको सबसे hardy indoor air purifier plant के बारे में बताऊंगा, जो कि सालों साल आपके गार्डन में रहने वाले होते हैं और इतनी आसानी से मरते नहीं हैं। उनका प्राइस भी बताऊंगा ताकि आपको पता चल पाए कि प्लांट आपको नर्सरी में कितने में मिलेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस लिस्ट में पहला प्लांट है मनी प्लांट। ये नियॉन मनी प्लांट है और ये प्लांट मैंने ट्वेंटी रुपीज़ में ख़रीदा था। देख सकते हैं ये देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। यह है नॉर्मल मनी प्लांट। ये अक्सर आपको सभी घरों में देखने को मिल जाते हैं। ये प्लांट कटिंग से बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाते हैं। इन्हें आप पानी में भी ग्रो कर सकते हैं। देख सकते हैं देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। हो सके तो आप मनी प्लांट को हैंगिंग बास्केट में ही ग्रो करें। ये हैंगिंग बास्केट में बहुत ही सुंदर लगते हैं। इस लिस्ट में दूसरा प्लांट है फाइलोडेंड्रॉन। देख सकते हैं ये भी देखने में सुंदर लगते हैं। काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आते हैं, काफ़ी सारे कलर में आते हैं। ये प्लांट मैंने हंड्रेड रुपीज़ में ख़रीदा था। काफ़ी सारी नर्सरीज में ये प्लांट फिफ्टी रुपीज़ में भी मिल जाता है। मैंने ये प्लांट पॉट में ख़रीदा था, इसलिए मुझे थोड़ा सा महंगा पड़ा था। आप इस प्लांट को पॉली बैग में किसी भी नर्सरी में फिफ्टी से हंड्रेड रुपीज़ में ख़रीद सकते हैं। ये एक दूसरी वेराइटी है, ये भी देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है। बहुत ही हार्डी प्लांट होता है, सालों साल आपके गार्डन में ग्रीनरी ऐड करने वाला प्लांट होता है। इसे भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। जब ये काफ़ी बड़े हो जाएं तो आप इसकी कटिंग लेकर ग्रो कर सकते हैं। कटिंग का रिजल्ट बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। इस लिस्ट में तीसरा प्लांट है सॉन्ग ऑफ इंडिया। ये भी काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आते हैं। इन्हें भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। बात करें प्राइस की तो ये प्लांट आपको 50 से 100 रुपीज़ में मिल जाता है। जैसी प्लांट की ग्रोथ होती है वैसे ही प्लांट आपको देखने को मिलता है नर्सरीज में। इसका छोटा प्लांट आपको 50 रुपीज़ में भी मिल जाता है। देख सकते हैं ये देखने में भी बहुत ही सुंदर लगता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है डाइफेनबेकिया। ये भी देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आते हैं। इसे मैंने सिक्स इंच पॉट में ग्रो किया है, उसमें भी ये प्लांट बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहा है। देख सकते हैं पत्तों का साइज़ भी काफ़ी अच्छा है। इसे आप छोटे पॉट में भी ग्रो कर सकते हैं। घर को सजाने के लिए ये बहुत ही अच्छा प्लांट होता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है फर्न। ये भी काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आते हैं। मेरा ये प्लांट थोड़ा अच्छा नहीं चल रहा है, मैंने इसे सभी प्लांट्स के बीच में रखा है। ये भी मैंने सिक्स इंच पॉट में रखा है और ये प्लांट भी फिफ्टी से हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाते हैं।
ये फर्न की दूसरी वैरायटी है, इसे स्पैरेगस फर्न कहते हैं। ये प्लांट मैंने थर्टी फाइव रुपीज़ में ख़रीदा था। देख सकते हैं प्लांट की ग्रोथ बहुत ही अच्छी है, बहुत ही फास्ट ग्रो होने वाला प्लांट होता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है सिंगोनियम। ये भी काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आता है। देख सकते हैं इनके पत्तों का साइज़ काफ़ी छोटा है, ये छोटी वेराइटी का है और ये प्लांट मैंने ट्वेंटी रुपीज़ में ख़रीदा था। ये नॉर्मल सिंगोनियम है, लेकिन ये पूरी तरह से शेड में रखा हुआ है, इसलिए देख सकते हैं पत्तों का कलर काफ़ी सुंदर है। और जो मैंने सन में रखा है वो भी अभी मैं आपको दिखाऊंगा। देख सकते हैं ये दो से तीन घंटे की धूप में रखा हुआ है और इसका कलर देखिए पूरी तरह से ग्रीन है। ये भी देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है। इसे मैंने हैंगिंग बास्केट में ग्रो किया है। ये एक और वेराइटी का है, इसे भी मैंने ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ में ख़रीदा है। लाते वक्त ये थोड़ा सा डैमेज हो गया था, अब इसमें नई ग्रोथ आना स्टार्ट हो गया है। ये पिंक सिंगोनियम है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है स्पाइडर प्लांट। ये भी बहुत ही तेज़ी से डिवाइड होने वाला प्लांट होता है। हैंगिंग बास्केट में बहुत ही सुंदर लगता है। इसे मैंने वेस्ट कंटेनर में ग्रो किया है, उसमें भी ये प्लांट बहुत ही अच्छे से ग्रो कर जाता है। इसमें रनर आते हैं जिसे काट कर आप इसका प्रोपोगेशन बहुत ही ईजिली कर सकते हैं। एक और वेराइटी का है और देख सकते हैं इस छोटे से प्लांट में काफ़ी सारे रनर आए हुए हैं। जब इसमें रूट आ जाएगा तो मैं इसका प्रोपोगेशन करूँगा। एक और वेराइटी का है, देख सकते हैं यह हैंगिंग बास्केट में बहुत ही सुंदर लगता है और जब इसमें रनर आते हैं तो ये प्लांट की खूबसूरती और भी बढ़ जाती है। ये बहुत ही हार्डी प्लांट होता है और ये प्लांट नर्सरी में आपको ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ में ईजिली मिल जाता है। एक और सिंगोनियम, सिंगोनियम कटिंग से बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाता है, इसलिए मैंने इस प्लांट को काफ़ी सारे पॉट में ग्रो किया है। ये इसकी नई पत्ती है, देख सकते हैं देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है। जितना आप इसे सन में रखेंगे उतना ही इस प्लांट की जो वेरिएशन होता है डिफरेंट होता रहता है।
और देख सकते हैं इसी से कटिंग लेकर मैंने काफ़ी सारे प्लांट और भी बनाए हैं। और अब बात करते हैं सबसे हार्डी और सबसे तेज़ डिवाइड होने वाले इंडोर एयर प्यूरीफायर प्लांट के बारे में, और वो है सेंसेवेरिया। ये भी काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आता है, मेरे पास भी इसकी काफ़ी सारी वेराइटीज़ हैं। ये छोटी वेराइटी का है, इसलिए मैंने इसे छोटे से पॉट में ग्रो किया है। ये बहुत ही तेज़ी से डिवाइड होने वाले होते हैं। लगभग सभी पॉट में इसके काफ़ी सारे बेबी प्लांट आ रहे हैं। इसी इस प्लांट को आप सिंगल पत्ते से भी ग्रो कर सकते हैं। देख सकते हैं इसमें भी एक बेबी प्लांट आ रहा है। ये एक छोटे से पॉट में लगा हुआ है। और ये सिंगोनियम की एक और वेराइटी है। इसे भी मैंने कटिंग से ही ग्रो किया था। देख सकते हैं, देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है। सिंगोनियम की कोई भी वेराइटी कटिंग से बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाती है। और यह है एलोवेरा, इसे भरत कुमारी भी कहते हैं। इसमें काफ़ी सुंदर फ्लावर आते हैं। जब ये प्लांट काफ़ी पुराना हो जाएगा तो इसमें फ्लावर भी आते हैं। ये भी बहुत ही तेज़ी से डिवाइड होने वाला प्लांट होता है। एलोवेरा भी एक बहुत ही अच्छा इंडोर एयर प्यूरीफायर प्लांट होता है और तो और ये लगभग सभी घरों में देखने को भी मिल जाता है। अगर आपके पास नहीं है तो ये आप सर्च करिए, आपके आस पड़ोस में भी ये प्लांट आपको मिल जाएगा। ये एक और सेंसेवेरिया, सेंसेवेरिया के मेरे पास काफ़ी सारी वेराइटीज़ हैं और देख सकते हैं इसे मैंने छोटे से पॉट में ग्रो करके अपने वर्टिकल गार्डन में ऐड किया है। इस वर्टिकल गार्डन में मैंने जितने भी प्लांट ऐड किए हैं सभी बहुत ही हार्डी हैं, सालों साल आपके गार्डन में रहने वाले होते हैं। देख सकते हैं इस प्लांटर में मैंने एक ही प्लांट लगाया था। और यह है सेंसेवेरिया सिलेंड्रिका, ये भी कटिंग से बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाता है। देख सकते हैं ये देखने में भी बहुत ही सुंदर लगता है। सेंसेवेरिया की कोई भी वैरायटी आपको 50 से 100 रुपीज़ में ईजिली मिल जाती है। और ये है रबर प्लांट, इसे वेरीगेटेड बनियन ट्री भी कहते हैं। देख सकते हैं सभी पत्तों का कलर डिफरेंट है। जैसे जैसे पत्ते पत्ते की एज बढ़ती जाती है उसमें वेरिएशन कम होता जाता है और बाद में वो पूरी तरह से ग्रीन हो जाता है। ये प्लांट भी मैंने फिफ्टी रुपीज़ में ख़रीदा था। ये प्लांट आपको फिफ्टी से हंड्रेड रुपीज़ में ईज़िली मिल जाता है। इसे भी आप कटिंग से ईज़िली प्रोपोगेट कर सकते हैं। जब मैं इसे कटिंग से प्रोपोगेट करूँगा तो आपके साथ वो वीडियो ज़रूर शेयर करूँगा। यह पीस लिली, ये भी एक बढ़िया इंडोर प्लांट होता है। बहुत ही तेज़ी से डिवाइड होने वाला प्लांट होता है। इसमें वाइट कलर के बहुत ही सुंदर फ्लावर आते हैं। फ़िलहाल तो अभी कोई फ्लावर नहीं खिला हुआ है। लास्ट ईयर इसमें चार से पाँच फ्लावर खिले हुए थे।
ये प्लांट भी आपको फिफ्टी से हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाता है। मैंने ये प्लांट फिफ्टी रुपीज़ में ख़रीदा था। और यह है ड्रेसिना, ये भी इंडोर एयर प्यूरीफायर प्लांट होता है। काफ़ी समय तक आप इसे इंडोर रख सकते हैं। ये भी कटिंग से ईजिली प्रोपोगेट हो जाता है और ये प्लांट भी फिफ्टी रुपीज़ में ईजिली मिल जाता है। मैंने भी ये प्लांट फिफ्टी रुपीज़ में ही ख़रीदा था। ये काफ़ी सारे कलर में आते हैं। गार्डन को कलरफुल बनाने के लिए एक बढ़िया प्लांट होता है। एरिका पाम, पाम काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आते हैं और सभी एयर प्यूरीफायर प्लांट होते हैं। उन्हें आप इंडोर भी रख सकते हैं। बात करें प्राइस की तो इनका प्राइस फिफ्टी रुपीज़ से स्टार्ट होता है। फिर जैसी ग्रोथ होती है प्लांट की वैसे प्लांट का रेट बढ़ता जाता है। शफलेरा, ये भी बहुत ही हार्डी इंडोर प्लांट होता है। इसे भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। ये भी काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आता है। बात करें प्राइस की तो इसका छोटा प्लांट फिफ्टी रुपीज़ से मिलना स्टार्ट होता है। जैसे प्लांट की ग्रोथ होती है वैसे प्लांट का रेट बढ़ता जाता है।
मॉन्स्टेरा, ये भी बहुत ही सुंदर प्लांट होता है। घर को डेकोरेट करने के लिए ये बहुत ही सुंदर होता है। ये प्लांट भी आपको हंड्रेड रुपीज़ में ईजिली मिल जाता है। फाइकस, ये भी इंडोर में बहुत ही सुंदर लगता है। इसकी पत्तियाँ काफ़ी शाइनी होती हैं। ये प्लांट भी आपको फिफ्टी रुपीज़ में ईजिली मिल जाता है। फीडरली फिग, ये प्लांट थोड़ा सा महंगा मिलता है। ये प्लांट आपको नर्सरी में टू हंड्रेड से थ्री हंड्रेड में देखने को मिलता है। ये भी इंडोर बहुत ही अच्छे से ग्रो होने वाला प्लांट होता है। क्रोटॉन, ये प्लांट आपको नर्सरी में फिफ्टी रुपीज़ में ईजिली मिल जाता है। ये भी काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आता है। पत्तों का वेरिएशन बहुत ही सुंदर लगता है। एग्लोनिमा चाइनीज़ एवरग्रीन, ये भी काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आते हैं। इंडोर बहुत ही अच्छे से ग्रो होने वाले प्लांट होते हैं। ये प्लांट भी आपको हंड्रेड रुपीज़ में ईजिली मिल जाते हैं। I hope कि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।